गाइस सब्सक्राइब करो टेक बार को और क्वालिट एक वीडियोस देखो हिंदी में और बेल आइकन को तबाइए नोटिफिकेशन के लिए हेलो मेरा ना मैं संचेत और आप देख रहे हैं टेक बार और MIA2 नहीं आ रहा सॉरी MIA2 अभी नहीं आ रहा बट सिल हमें पहले leaks देखने को मिल जाते है कि इस phone में क्या मिलेगा अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरे साथ बने रही है तो बिना किस दिरी के cheers देखो भाई जो हमारे Motorola के फोन होते हैं लोग उनको जनरली इसलिए खरीटते हैं कि हमें स्टॉक एंडरोड देखने को मिलता है और बहुत ही स्मूध एक्सपिरेंस होता है बट अपना शाओंवी जो है बजट किंग बनना चाहता है तो वो भी अपना फोन निकालते हैं अपना चाहिए जिसमें भी हमें स्टॉक एंडरोड देखने को मिलता है और वह बहुत ही अच्छा एक्स्पिरेंस देता है चलो आपको मैं अपने देखने को मिल सकता है हमें MIA2 में अगर Redmi Note 5 Pro वाला चिपसेट नहीं मिलता जो कि Snapdragon 636 कोई और मिलता है तो मार्केट में जो है विराइटी हो जाएगी और लोग कोई भी चूज करेंगे और जाध जाधा फोन बिकेंगे तो मेभी इनकी ये स्ट्राटेजी हो और हमें Snapdragon 660 मिल जाए ये मेरा आइडिया है बाकी 4GB RAM और 64GB storage तो बहुत जाधा common हमें हर एक phone में देखने को मिलता है वैसे मैं सोच रहा थे कि MI-A1 कितना जाधा विका है आज के टाइम बे मुझे हर दूसरे बंदे के पास MI-A1 देखने को मिलता है तो मिरे सबसे MI-A2 का लोगों को कुछ जाधा ही weight है और बहुत जाधा expectations है चलो अब MI-A2 के display के बारे में बात करते हैं हमें इसमें देखने को मिल सकती है 5.99-inch की display 18-9 aspect ratio वाली देखो भाई ये चीज़ तो clear है कि हमें इसमें H2S में देखने को मिले कि 2018 में सबसे बड़ा trend है और हमें हर phone में चाहिए चाहिए बाकी मेरी last demand ये है कि यार notch मत देना बहुत ही irritating है यार वो चलो बात करते हैं MI-A2 के camera के बारे में हमें इसमें देखने को मिल सकता है 20 प्लस 8 megapixel का rear camera और 20 megapixel का front camera सच में Xiaomi 20 प्लस 8 megapixel का camera इस 8 megapixel वाले का काम क्या है ये तो आने के बाद ही पता लगेगा बाकी मेरे साब से 20 megapixel का front camera logical है क्योंकि Redmi Note 5 Pro में हमें same देखने को मिला था बट कार्श इस बारे लोग अपनी image processing सुधार ले front camera ही चलो बात करते है MI-A2 के design के बारे में हमें इसका back panel जो है देखने को मिलेगा पूरी aluminum body वाला और बीच बार में मिलेगा fingerprint scanner और हमारा camera होगा वो vertical होगा iPhone 10 की तरह और पीछे जोगा normal सी MI-A2 की branding मिलेगी और हमारा front में होगी हमारी 18-9 aspect ratio ली display मेरे साब से obvious design और हमें MI-A2 शायद ऐसा ही देखने को मिले चलो बात करते हैं MI-A2 के price और launch date के बारे में सबसे पहले हमा आपको बताता हूँ कि MI-A2 अभी नहीं आ रहा आप Redmi Note 5 Pro खरीड लो अगर आपको urgently कोई phone चाहिए फिर आप Moto G6 Plus के लिए wait कर सकते हैं क्योंकि वो phone भी बहुत ही अच्छा होने वाला है बाकी हमा आपको बताता हूँ कि हमारा MI-A1 जो है सबस्क्राइब कर लो और आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर लेना अगली एडियो मिलते हैं थैंक्स वाच्यों